तो टॉपिक dark sky reserve है आज का, और टॉपिक को देख के ये मत कहना कि यही कहने वाला था सर मैं, बस यही वाला पढ़ा दो आप, है ना। नहीं नहीं कह सकते हो आप लोग, मतलब काफ़ी लर्नर्स ने कमेंट में बताया भी था मुझे, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको थोड़ा हम लोग आज देख लेते हैं कि क्या टॉपिक है। कमेंट कर सकते हैं आप लोग, है ना, मतलब कुछ लोग नहीं कर रहे हैं, बाकी कर सकते हैं आप लोग। अब dark sky reserve को जब आप पढ़ रहे थे न्यूज़पेपर से ना, तो कुछ क्लैरिटी दिख नहीं रही थी कि चाह क्या रहा है, मतलब ये हो क्या रहा है, मतलब ये UPSC इसका जो दूसरा एस्पेक्ट है ना वो क्या पूछ सकता है। तो ये सारी चीज़ों के लिए मतलब देखते हैं अपन कि क्या बेहतर समझ सकते हैं, क्या किस तरह से बेहतर इस तरीकों को जो है सीखा जा सकता है, वो अपन देखते हैं ना। So let's start. इसके साथ साथ अनअकैडमी पर 20% जो है डिस्काउंट ले सकते हैं आप लोग। ये ऑफर फिर से दोबारा शुरू हो गया है by using this code S G Y T one zero, S G Y T one zero इस डिस्काउंट कोड का आप इस्तेमाल करिए और आनंद लीजिए। और Iconic और प्लस subscription जो है वो आपके सामने दिखाई दे रहा है, और ये कितना आप जो है डिस्काउंट ले सकते हैं वो आपके सामने दिखाई दे रहा है। और ये एक इमेज बड़ी प्रचलित चल रही तीन चार दिनों में, आप देखेंगे करंट अफेयर्स में तो ये ये दिख रहा है आपको कि कुछ तो है, मतलब ये अब ये क्या है देखते हैं, समझेंगे। हालांकि ये जगह जो है वो ladakh है सर, ladakh समझ ही गए होंगे हम लोग भारत में कहाँ के बारे में बात कर रहे हैं, बट मैप से भी चीज़ें मैं आपको थोड़ी बहुत बता दूंगा। पहले तो मुझे आप लोग सब एक आंसर दो, ये इस तरह की जो बचपन में गांव में जब आपने कभी वो जीवन जिया होगा तो लाइट चली जाती थी, हालांकि आज भी चली जाती है, पर लाइट जाने के बाद में जो है कहीं थोड़ा बहुत रेडियो वेडियो कोई सुन रहा हो, और रात में एकदम बिल्कुल अंधेरा हो चुका, और अंधेरे के बाद में आप मतलब वो पूरी चांदनी रात है और तारे सब दिखाई दे रहे हैं, मतलब वो एक आनंद अलग अलग ही आपने लिया होगा। कर पा रहे हैं इमेजिन? ये ऐसे एकदम बिल्कुल जहाँ पर आप गिनते रहते थे कि ये सप्तऋषि तारे हैं और ये जो है ये वाले तारे हैं, नहीं पता है तो खुद बना दिए, खुद बैठ गए तारों के साथ, तो वो वो एक एक अलग जीवन था। इनफैक्ट आज भी आप वो तो जी सकते हैं, बट the problem is कि अभी खुद से ही आप पूछोगे तो मैक्सिमम लर्नर, या मैं अपने आप को भी इंक्लूड करूं तो काफ़ी दिन ऐसे हो गए हैं कि जहां पर हम लोग इस तरह के dark nights देख नहीं पाए हैं, हम उन तारों को नहीं देख पाए हैं, हम आ, उन तारामंडल को नहीं देख पाए हैं, ठीक है। तो ये अपने आप में एक आ, मतलब आश्चर्य वाली बात है, तो इस बात पे फोकस किया जाए तो। अब इसका कारण यदि मैं आपसे कहूँ कि क्यों नहीं देख पाए, तो आप कहेंगे सर ये शहरों की चकाचौंध और पूरे शहर कॉलोनी देखेंगे आप तो बड़े स्तर पर काफ़ी ज़्यादा लाइटिंग हो चुकी है। आप जहाँ रह रहे हैं हो सकता है आपके घर के सामने एक बड़ा ऐसा घर हो जो इसकी लाइट इतनी ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा जिसको सिसका कह सकते हैं आप कि सिसका लेवल की हो कि बिल्कुल आपने देखने का प्रयास भी यदि किया उस आसमान को तो शायद आप वो तारों को आप देख नहीं पाओगे, तारों को देख नहीं पाओगे। वाह वाह। तो खैर ठीक है, तो बड़ा एक समझने वाला एक टॉपिक है ना कि मतलब शायद आगे की जनरेशन तो और इन सब चीज़ों को भूल ही जाए। तो समझने वाले, अब आई थिंक कॉन्टेक्स्ट आपको समझ में आ गया कि सर जो प्राकृतिक प्राकृतिक चीज़ें हैं शायद उनसे हम फिर दूर होते जा रहे हैं इन चक्काचौंध से। ये तो छोटे शहरों की बात कर रहा हूँ मैं सर, बड़े बड़े शहर इतने ज़्यादा हैं कि उनका लाइट इतना ज़्यादा हो चुका है कि दूर से भी आप जाओगे तो आपको उतना ऊपर आपको कुछ दिखाई देने वाला नहीं। द रीज़न इज़ कि ये इतना ज़्यादा लाइट हो गया है। तो रात में जब नाइट में लाइट जब जल जाते हैं, हाई बीम लाइट जब चालू हो जाते हैं, तो एक्चुअल में सन को, मतलब एक्चुअल में जो रात है, अंधेरा जो है, उसको हम देख नहीं पाते हैं। तो इनडायरेक्टली ये तो एक light pollution हो गया, light pollution हो गया। ये अच्छा कॉन्सेप्ट है जो UPSC पूछ सकता है अपने से, ठीक है, light pollution के बारे में। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये तो मैंने अपने और सब ऐसी बात की सर, आज भी बहुत सारे ऐसे जीव जंतु जिन्हें अंधेरा पसंद है, बहुत सारे, जैसे कई बार आपने देखा होगा कुछ छोटे छोटे कीड़े वगैरह होते हैं या स्कॉर्पियंस होते हैं, वो बेचारे पत्थरों में ऐसे छुपे हुए रहते हैं। आपने लाइट किया तो और और अंदर चले जाएंगे ऐसे, फिर और अंदर और और अंदर चले जाएंगे, और लाइट किया और अंदर चले जाएंगे। लाइट पसंद नहीं है किसी को। कुछ ऐसे जीव भी हैं जो अंधेरे में जीना चाहते हैं, शायद उनके जीने पर सवाल उठ चुका है। तो ऐसी बहुत सारी, मतलब लाइट भी पोल्यूशन का काम कर सकता है अलग स्पीशीज के लिए, बहुत सारे ऐसे जीव जंतु आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आई थिंक कॉन्टेक्स्ट आप लोग समझ गए। अब यही बात के बारे में ये हुआ है कि अब धीरे धीरे ये प्रयास किए जा रहे हैं कि एटलीस्ट हम लोगों को ऐसे डार्क रिजर्व बनाने चाहिए। डार्क रिजर्व का मतलब ये कि जहां पर सारा पूरा अंधेरा हो, आसपास के क्षेत्रों में कोई उजाला ना हो, और ये वाली जो चीजें हैं इसका आनंद ले सकें हम। साथ में जो स्पीशीज हैं आसपास की वो एटलीस्ट वो जी सकें अंधेरे में, जिनको अंधेरे की जरूरत है। तो वो light pollution को कम करने का एक प्रयास है, रिजर्व बनाना। अच्छा, इसके बाद में क्या होगा, लोग यहाँ आएंगे, इस चीज़ का देखना, मैं बता रहा हूँ ऐसा समय आएगा कि शहरों में ये चीज़ें दिखेंगी नहीं, तारामंडल और ये जिसको आप कह सकते हो कि भाई चंद्रमा और तारे, ये सब दिखेंगे नहीं, लोग जाएंगे अलग इनको देखने के लिए। आज भी गांव में जाओगे तो दिखेंगे, अब ये हाल हो गए। तो ऐसे डार्क रिजर्व्स दुनिया में बनाए जा रहे हैं और बनाए गए हैं ताकि वहां पर आप टेलीस्कोप से ग्रहों को देख सको। मतलब अब देखो लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं, ये सारी चीजें मतलब इनडायरेक्टली कहाँ चली गई, ये एक, एक, एक टूरिज्म की तरफ ले गए आप इसको, एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म की तरफ ले गए। तो बस कुछ आप कॉन्टेक्स्ट आप लोग समझ गए होंगे। मुझे मालूम है कि मैं पिछले 3 से 4 मिनट थोड़ा सा स्लो रहा हूँ, लेकिन ये कनेक्टिविटी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे, क्योंकि न्यूज़पेपर में शायद ये चीज़ बन नहीं पा रही थी लर्नर से। खैर शुरू करता है टॉपिक को।
तो पढ़ेंगे हम लोग what is dark sky reserve, light pollution क्या होता है, dark sky preserve मतलब ये सब चीज़ें क्या हैं, कहीं कहीं प्रिजर्व वर्ड भी यूज़ किया गया है डीएसपी लिख के। और इंटरनेशनल dark sky एसोसिएशन बने हुए हैं, स्काई मूवमेंट क्या है, इसका काम क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके बाद में अलग अलग इसमें देखेंगे कि अलग अलग डेजिग्नेशन किस तरह के हैं, क्या क्या रिजर्व बनाए जाते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ये hanle वाला जो प्लेस है ladakh में जहाँ पर ये सब बनाया गया है या बनाया जा रहा है, वो मतलब क्यों वहीं पर क्यों, ऐसा सारे कॉन्टेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे। So let's start with the first की what is dark sky reserve. अभी देखो मैंने बताया कि dark sky reserve ऐसे क्षेत्र होते हैं जो स्पेशली कमिट होते हैं। जैसे कल हमारा ज़ोंबी आइस नहीं था, कमिट किया और नहीं पिघलूंगा, वैसे ये क्षेत्र कमिट हैं to protect and preserve the night, रात को संभालने के लिए सर। जी हाँ, reducing and eliminating the light pollution in all forms. जिस प्रकार से भी लाइट से पोल्यूशन हो रहा हो, जो उजाला बहुत ज्यादा हो रहा है, उस चीज को रोकने के लिए, मतलब हर जगह चलो ठीक है यहाँ तो जरूरत है शहरों में, लेकिन जहाँ नहीं है उसको तो कंजर्व करें हम लोग, ये सारी चीजें, मतलब एक हिस्सा वो भी है सर। बहुत सारे प्लांट हैं, वाइल्ड लाइफ हैं, इंसेक्ट्स हैं जो डार्कनेस पर काम चाहिए, उनकी ब्रीडिंग, उनका नेविगेशन, ये सारी चीजें अंधेरे अंधेरे पे डिपेंड कर रही है, लेकिन वो चीज़ अब खत्म होती जा रही है। तो ये है सर कि dark sky reserve बनाने का मकसद ये है कि भले वो एक छोटी सी आपको बिल्डिंग से दिखेगी इमेजेस में, लेकिन वो ऐसे नहीं बनती है। उसका क्राइटेरिया है कि इतने बड़े क्षेत्र में अंधेरा होना चाहिए तब जाकर ये आप बना सकते हैं। बहुत सारी चीजें हैं ऐसी, ठीक है। नाउ सबसे पहले थोड़ा सा फोकस हम light pollution पे कर लेते हैं, क्योंकि यही एक दुख दर्द बना हुआ है, उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। तो अनवांटेड, इनअप्रोप्रिएट, एक्सेसिव जो लाइट होता है उसको हम लोग एक तरह से light pollution की तरफ ले जा रहे हैं। उसके बाद में ये कह सकते हैं कि मतलब अनवांटेड की स्थिति, कि जितनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ताकि अभी हम देख रहे थे कि आसमान में हम देख ही नहीं पा रहे थे चीज़ों को। और it has been estimated that 83% of the world's people live in under light polluted skies, मतलब तिरासी प्रतिशत जनसंख्या जहां पर लाइट है, जहां पर लाइट है उसके नीचे रह रही है, मतलब ऊपर वो आसमान देख ही नहीं पाते हैं एक्चुअल में कि किस तरह का दिखता है। और तेईस प्रतिशत ही ऐसे हैं जो जनरली बचे हुए जो लोग हैं वो कई बार यदि आप देखोगे तो स्काई ग्लो से परेशान है कि कहीं और चमक रहा है तो ये इधर इनको वैसे ही नहीं दिख रहा है। ऐसे बहुत सारे मतलब डेटा हैं, मतलब एक ये भी हिस्सा है। अब स्काई ग्लो क्या होता है, तो मान लो आपने देखा होगा कि भाई चमकता है ना जो, मतलब उदाहरण के तौर पे जैसे ये वाला एक पैटर्न देखो आप, इसको देखोगे आप तो समझ जाओ, ये पेरिस शहर है सर, ये इतना उजाला कर रहा है आसपास के क्षेत्रों में कि वैसे ही जो है ऊपर दिखना बंद हो जाएगा आसमान। तो ये सारी चीज़ें, इस चीज़ को अपने को समझना है, ठीक है।
अब ये जो बचा हुआ स्काई ग्लो है, जिसको हम कह सकते हैं कि डिफ्यूज्ड ल्यूमिनेंस है, apart from the discrete light sources such as moon और विजिबल इनविजिबल स्टार्स, मतलब इधर उधर का उजाले से ऐसे लोग रह रहे हैं, मतलब इनडायरेक्टली पोल्यूशन इतना ज़्यादा है, ये लाइट इतना ज़्यादा हो जाता है कई बार एज अ कंबाइन, तो हम एक्चुअल में रात का जो ऊपर वाला स्टार्स हैं, गैलेक्सीज हैं, इनको हम कभी देख ही नहीं पाते। तो ये एक अपने आप में एक साइड इफेक्ट है इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन का, ये सारी चीज़ें। अब इसके बाद कई बार यदि हम लोग देखें तो जो हमारा पर्यावरण है उस पर भी हम लोग देखें तो जो एस्थेटिक एनवायरनमेंट्स होते हैं, या जिसको आप कह सकते हो कि जो कुछ चीज़ें देखने के बाद हमें अच्छी लगती है ना, शायद वो हम अनुभव ही नहीं ले पा रहे हैं इसके कारण। ये सारी बातें, जैसे इसका एक एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर दिया था, ठीक है। अब इसके बाद में नो डाउट आगे तक चीज़ें जो है, कई बार dark night हम लोग देखते हैं तो फिलोसॉफी है, रिलीजन है, सोशल है, पोएट्री है, सॉन्ग है, इतिहास, यार ये इन सब चीज़ों से भी एक इसका संबंध है। तो ये थोड़ा सा जो है डेप्थ की चीज़ें हैं, लेकिन I think आपको अब समझ में आ गया होगा कि dark night जो है उसको भी प्रिजर्व करना ज़रूरी है। वो भी एक फेज़ है जीवन का, मतलब जीवन इन द सेंस कि यदि दो बारह घंटे दिन के हैं तो बारह घंटे रात में भी जिए आप, तो वैसा कुछ एक एस्पेक्ट्स है ये। <clears throat> अब ये इंटरनेशनल dark sky एसोसिएशन क्या है, मतलब पहले इसको समझना पड़ेगा कि कौन ये सब इनिशिएटिव लेता है, किसको चिंता हुई एक्चुअल में ये सब, है ना। तो ये चिंता हुई है कि ये US based non profit organisation है, ठीक है। उसके बाद में इनका मिशन यही है कि रात का जो आ, मतलब नाइट जो है उसको हम प्रिजर्व कर पाएँ, light pollution से जो है आउटडोर लाइटिंग से उसको बचा पाएँ, ठीक है। और ये पहला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि, और एक इनफैक्ट सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन भी आप ये कह सकते हैं जो कि इस तरह से dark night रिजर्व के बारे में वगैरह में बात करता है। अब इनके द्वारा ऐसे आइडेंटिफाई किए जाते हैं, मतलब अभी ये जो न्यूज़ में भारत का ladakh चल रहा है ना, वो इसी के अंतर्गत है कि हम इसके अंतर्गत उसको रिकॉग्नाइज करा लें। जैसे यूनेस्को के अंतर्गत कोई साइट हम कैसे रिकॉग्नाइज करा लेते हैं, तो इंटरनेशनल लेवल का वो डार्क रिजर्व, मतलब इंटरनेशनल लेवल का एक तरह से इंपॉर्टेंस आ जाता है। वैसे ही हम लोग डार्क रिजर्व बना रहे हैं, लेकिन इसके तहत यदि इसको रजिस्टर करा लेते हैं तो एक तरह से वो इंटरनेशनल डार्क रिजर्व के कैटेगरी में आ जाएगा, है ना। तो इसके कुछ क्राइटेरिया हैं। किसके क्राइटेरिया हैं? इंटरनेशनल डार्क एसोसिएशन के द्वारा जो रजिस्टर करना है, मतलब उसके अंतर्गत हमें नॉमिनेट भी कराना है, तो उसके कुछ क्राइटेरियाज होते हैं। जैसे कि एक लैंड मास ऑफ कोर्स होना तो चाहिए, लेकिन वो पब्लिकली और या प्राइवेटली ऑन चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पर लोग आ रहे हों, ऐसा भी नहीं है कि ऐसी जगह आपने करा दिया है कि ऐसा रिजर्व बनवाना है और जहाँ कोई जा ही नहीं रहा है, मतलब डर रहा है जाने से, तो फिर मतलब ही क्या है, आ, मतलब एस्ट्रोनॉमी जो है उसको प्रमोट आप कैसे करोगे, ठीक है। मतलब एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म का तो बात ही नहीं, लोग ही नहीं जा रहे हैं, तो तो पब्लिक और पार्शियली एटलीस्ट लोग वहाँ जा जाएँ। अच्छा, लीगली प्रोटेक्टेड हो, ऐसा ना हो कि मतलब बाद में सब पूरा खर्चा करवा लिया और बोले नहीं है मैं तो मेरी ज़मीन है, मैं तो मेरा घर बनाऊंगा, देख लो ये मेरा मेरे पुराने पेपर्स हैं, अभी मिले हैं मुझे, ऊपर छत पे थे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ऐसा ना हो, मतलब प्रॉपर लीगली प्रोटेक्टेड हो। उसके बाद में जो है एक्सेप्शनल रिसोर्सेज वगैरह सब कुछ चलो ठीक है, लेकिन ये ना हो कि एटलीस्ट मतलब the core area of the land provides an exceptional dark sky resource, जो चाहिए वो मिले, मतलब कि भैया जो मेन एरिया है उसका कोर एरिया वहाँ dark sky दिखे भी, पता लगे कि ये है, यहाँ देख लो ये वाला घर है, यहाँ यहाँ पर हम लोग बना सकते हैं dark sky reserve, यहाँ से हमें पूरा सब कुछ दिख जाएगा, लोग आएंगे यहाँ पे, हम टेलीस्कोप लगवा देंगे और पूरा अंधेरा सब दिखेगा लोगों को, और ये सारी चीज़ें। और जब सब पूरा तैयार कर दिया और धीरे से लाइट जला दी आपने, तो ऐसे हाल नहीं चाहिए, मतलब पूरा अंधेरा लगेगा, ठीक है, तब जाकर ये सब कुछ नॉमिनेशन पे आएंगी बातें। उसके बाद में the land offers prescribed night sky brightness either for a reserve park, और मतलब नो डाउट जितना जो है उदाहरण के तौर पे यदि हम लोग बात करें कि जितनी हमें डार्कनेस की आवश्यकता है वो चीज़ सब सब क्राइटेरियाज हैं जिस पे हमें ये सब कुछ काम करना पड़ेगा। इनडायरेक्टली ये है कि सन वगैरह मतलब जैसे मून वगैरह इनसे भी जो है ब्राइटनेस आपको दिखाई देती है, तो वो चीज़ प्रॉपर विजिबल होनी चाहिए वहाँ पर, उसकी लोकेशन वगैरह ये सारी चीज़ें इसमें कुछ ऐसे उन्होंने कंसिडरेशन दिए हैं। तो यदि आप समझना, लिंक समझना कि ये एक एसोसिएशन है, इसके कुछ क्राइटेरियाज हैं, यदि क्राइटेरिया फुलफिल हो जाते हैं तो फिर उस क्षेत्र को हम लोग एक रिजर्व बना सकते हैं और फिर हम वहाँ से एस्ट्रोनॉमी को प्रमोट कर सकते हैं, एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। किसी को ये ग्रह देखना है, किसी को ये देखना है। अभी मतलब मैं आपसे ही पूछूं कि यार मैं आपको जो है ले जाऊं और आपको ये वाला ग्रह दिखाऊं टेलीस्कोप से, तो मज़ा आएगा आपको भी कि हाँ सर सही बात है। तो ऐसे तो इंटरेस्ट जागेगा, ऐसे ही लोगों में इंटरेस्ट आएगा, ऐसे लोगों को एक नई एक फील्ड में इंटरेस्ट आएगा, पढ़ने का मन करेगा, फिर एक नई ऊर्जा, मतलब समझ रहे हो, ये सब कहानी है सर, है ना। खैर ठीक है। तो what is dark sky movement क्या था, तो वो नो डाउट ये एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा जो है स्काई ग्लो होने के कारण शहरों में जो ये उजाला हो रहा था ना, उसके कारण इनके साथ एक मूवमेंट शुरू हुआ कि नहीं इस पर हमें एक कैंपेन चलाओ जो कि एक light pollution को कम कर सके, तो उससे रिलेटेड था ये। मतलब जैसे उदाहरण के तौर पे वर्ल्ड फेमस पैलोमर observatory जो कैलिफोर्निया की है, वो आसपास के एस्कॉन्डिडो जो प्लेस हैं उसके कारण काफ़ी ज़्यादा थ्रेटन में आ गई थी, क्योंकि ये टेलीस्कोप वगैरह इनको भी एकदम बिल्कुल अंधेरा चाहिए होता है, बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती है, अब लाइट वगैरह के कारण डिस्टर्ब हो जाती हैं सब चीज़ें। इनका काम क्या है, वही सब कहानी, अवेयरनेस वगैरह ये सब चीज़ें। देखो न्यूज़ में तो क्या था वो अभी आई नहीं हूँ मैं, मतलब आपको बहुत अंदर से उधर से निकाल के ला रहा हूँ मैं कि चीज़ें थोड़ी सी समझ में भी आए आपको, ठीक है। तो ये सब अवेयरनेस वगैरह इनका ये काम है। इसके बाद में ये अलग अलग प्रोग्राम चलाए जाते हैं जहाँ पर जो है कम्युनिटीज़ वगैरह पर बात करके हम अवेयरनेस फैलाते हैं, और इनडायरेक्टली ये चीज़ है कि light pollution पे कम हो, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब इनके द्वारा जो dark sky प्लेसेस हैं, मतलब इनके द्वारा यदि हम लोग देखें तो ये अलग अलग पांच कैटेगरीज में मतलब काम करते हैं ये लोग। मतलब जैसे नहीं हम कहते हैं कि स्पीशीज़ को कंजर्व करने के लिए हमने नेशनल पार्क बना लिए, बायोस्फीयर रिजर्व बना लिया, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बना ली, वैसे ही dark sky को प्रिजर्व करने के लिए, रिजर्व्स को बनाने के लिए इन्होंने इंटरनेशनल ड्राई स्काई सेंचुरीज बनाई, ठीक है, इंटरनेशनल ड्राई स्काई पार्क बनाए, इंटरनेशनल ड्राई स्काई रिजर्व बनाए, इंटरनेशनल ड्राई स्काई कम्युनिटीज हैं, अर्बन नाइट स्काई प्लेसेस हैं, अलग अलग कैटेगरीज हैं। भारत में जो हम लोग चर्चा कर रहे हैं वो ये कि भाई ड्राई स्काई रिजर्व बनना है भारत में, तो ऐसा एक नहीं, ऐसी पांच है मतलब इनके द्वारा। तो अब आप समझ गए कि जो एसोसिएशन है उसके कुछ क्राइटेरियाज हैं, उसके द्वारा नाइट को प्रिजर्व करने के लिए, light pollution को कम करने के लिए अलग अलग पांच व्यवस्थाएं बनाई गई हैं। उनमें से जो एक व्यवस्था हम भारत में आजकल ये न्यूज़ में कि हम लोग एक ड्राई dark sky reserve बना रहे हैं ladakh में, नॉमिनेट करवाना इसके तहत एंड ऑफ द ईयर तक हमारा प्रयास है ताकि हम एक इंटरनेशनल ड्राई स्काई जो dark sky reserve है वो भारत में भी हो, ठीक है। अब कॉन्टेक्स्ट धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा। जैसे इंटरनेशनल डार्क स्काई सेंचुरीज में सीवर्ट आइलैंड राकीजुरा न्यूजीलैंड में बनाया गया, एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं आपको। वैलिस कैल्डेरा नेशनल रिजर्व है मैक्सिको का, रिवर मरे डार्लिंग वाला जो क्षेत्र है ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में, वहां पर इंटरनेशनल ड्राई स्काई रिजर्व बनाया गया। विम्बरले एंड वुड क्रीक टेक्सास वाले रीजन में डार्क स्काई कम्युनिटीज की अवेलेबिलिटी है। उसके बाद में अर्बन नाइट्स में यदि आप देखोगे तो Fry Family Park Ohio US designated in 2021। अंधेरों को पहचानने की बात है सर, अंधेरे को देखो सर। तो ये ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए हैं। अच्छा, इसके बाद में कुछ इनके नॉर्मली यदि हम लोग देखें तो ये वही बात कर रहा था कि communities, dark sky parks, dark sky reserves, international dark sanctuaries और प्लेसेस, किसी को नोट्स वगैरह बनाने हो तो बना सकता है कि आसपास के क्षेत्र एक पूरी कम्युनिटी को डेजिग्नेटेड करते हैं हम लोग, ऐसे रीजन बनाते हैं, फिर एक बड़े क्षेत्र में वो कवर करते हैं रिजर्व से। उसके अंदर मोस्ट रिमोट जो होती है, मोस्ट रिमोट मतलब जहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारी चीज़ें जो कभी देख ही नहीं पाए लोग, ये वो चीज़ है sir dark sky sanctuary. Urban sky मतलब शहरों में ही ऐसे कोई क्षेत्र जहाँ पर आपको लाइफ एक्सपीरियंस लेने हो इस तरह के, तो अर्बन नाइट स्काई प्लेसेस भी बना, मतलब ज़रूरी नहीं कि हर बार कोई ladakh ही जाए, आसपास के क्षेत्रों में भी बनाया जा सकता है। तो ये इनके कुछ इसका मकसद था। आप सब कॉम्बिनेशन देखोगे ना तो आखिरी में यही निकलेगा कि यार मेरे को कैसे भी जो है ऑफ कोर्स नाइट की सिचुएशन जो है वो दिख जाए। और ये अपने आप में एक फैक्ट है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है कि भाई इंटरनेशनल डार्क एसोसिएशन जो है, dark sky association does not select international dark sky places but rather a site nominated by a group of individual within a comprehensive application. मतलब ये जाके सिलेक्ट नहीं कर रहा है, ये नॉमिनेट करने में इनका जो है रोल है। मतलब ये बेसिक थोड़ा सा जो है ध्यान रखना, सिलेक्शन की बात नहीं कर रहा है कि जाके ये सिलेक्ट कर रहा है, ये नॉमिनेट कर रहा है, पूरी क्राइटेरिया के हिसाब से सब चीज़ें अपने को इसमें देखनी है। अब भारत में जो बन रहा है वो ladakh में है, इसमें एक Changthang cold desert wild life sanctuary भी याद रखना, पेंगोंग सो लेक भी नज़दीक है इसके, ठीक है। ये इस ये भारत दिखाई दे रहा होगा अपना, ये इनके आसपास इसकी लोकेशन आपको मिलेगी, ठीक है। hanle गुम्पा करके जो रीजन है, ये hanle hanle प्लेस ये आप अक्सर सुनते रहते हैं आप, जहाँ पर इंडियन एस्ट्रोनॉमिकल observatory भी है, उसी जगह पे ये सब चीज़ बनाई जा रही है, ठीक है। ये इसकी लोकेशन है, इधर देख सकते हैं आप लोग।
अब dark sky preserve in context of India के बारे में बात करें तो no doubt department of science technology के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है। नाइट स्काई सेंचुरी बना रहे हैं हम लोग, Dark Sky Reserve के बारे में यदि हम लोग बात करें, और अगले तीन महीनों में हम लोग जो है इस पर बनाने का प्रयास कर रहे हैं। इसके बाद में ये hanle में रिजर्व में रहेगा। hanle मतलब जो प्लेस है वहाँ का, जहाँ पे चंगथंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नज़दीक आपको देखने को मिलेगी, और वर्ल्ड का हाईएस्ट लोकेटेड साइट्स में आने वाला है सर ये, ठीक है। पहली चीज़ को जो है ध्यान रखना। और ladakh हाइट, तो भारत के सेंस में अब ये बन रहा है, लेकिन ये कहाँ से आया इसलिए मैंने इतना थोड़ा सा आपको बेसिक बताया है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, इसमें चंगथंग इंपॉर्टेंट बन सकता है, अभी मतलब हम प्रयास में हैं। अच्छा, आइडिया के हिसाब से जो Dark Sky Reserve है एटलीस्ट 700 स्क्वायर किलोमीटर उसकी वो क्राइटेरिया जो था, उसका जो कोर एरिया है वो मिनिमम क्राइटेरिया पास होना चाहिए कि भाई आसपास में पूरा डार्क हो, पूरा dark sky सपोर्ट करे, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो अभी हम लोग प्रोसेस हैं नॉमिनेशन की तरफ जा रहे हैं। उसके बाद में यदि हम लोग देखें तो ये उस तरह का ही है जिस तरह से हम यूनेस्को से वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग ले लेते हैं ना, तो उससे भी हम लोग टैग लेना चाह रहे हैं, ठीक है। 2001 से 2022 में लगभग 195 ऐसी साइट्स रहीं जहां पर इंटरनेशनल dark sky प्लेसेस जो है बनाए गए। तो ये न्यूज़ में जो चल रही थी चीज़ें वो हैं, जैसे US, Mexico, US, Canada, Ireland, Namibia, France, इनमें सब बने हुए हैं। ये ये इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इंडियन एक्सप्रेस में इमेजेस भी थी। तो इस तरह के ऑलरेडी सब बने हुए हैं, हमें भी मतलब करना है। अब दूसरी बात है कि यही वाला क्षेत्र जो है, hanle वाला रीजन जो है, यही क्यों हमने चूज़ किया, मतलब क्या रीजन था? तो सिंपल सी बात है, मेन उद्देश्य क्या है, हमें अंधेरा चाहिए। अब कोल्ड डेजर्ट एरिया है, ड्राई रीजन है, हर बार मतलब अब मान लो क्षेत्र बना दिया तो प्रमोट भी तो हो वो, तो प्रमोट हो इसलिए लोग जो है वहाँ जाएँ, तो वेदर ठीक है, मतलब वेदर इन द सेंस की ड्राइनेस बनी हुई है, एटलीस्ट कोई क्लाउड व्लाउड नहीं, पता लगे दिख नहीं रहा है, बादल आ गए इतने कि दिख भी नहीं रहे हैं चीज़ें, तो आ, मतलब और दूसरा है ना तो वहाँ ह्यूमन डिस्टर्बेंस ज़्यादा कुछ भी नहीं है, और ड्राई वेदर कंडीशन है, मतलब क्लियर स्काई वगैरह दिखेगा, तो जो मेन मकसद है वहाँ पर हम लोग का पूरा हो रहा है, सिंपल सी बात ये है सर, ठीक है। वो जो ये ब्लैक नेक्ड क्रेन को याद रखना, ये वो चंगथंग जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पर ये मिलता है, नियर थ्रेटेंड स्पीशीज है, अच्छे से इंपॉर्टेंट है, ब्लैक नेक्ड क्रेन को याद रखें। observatory जहाँ ऑलरेडी बनी हुई है वहाँ पर इस तरह के कुछ बड़े famous optical infrared Himalayan Chandra telescope HTT और high altitude gamma ray telescope already वहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। और ये रिमोटली काम मतलब करा रहे हैं, मतलब बेंगलोर से ये सब कंट्रोल होता है, और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ जो एस्ट्रोफिजिक्स है बेंगलोर बेस्ड, वहाँ से संबंध है इनका सबका, ठीक है। इसके बाद में इसमें कौन कौन इंक्लूड है, तो ऑफकोर्स ladakh यूटी, उसके बाद में ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल ये भी है, और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ये बेंगलोर में है। ये याद रखना, department of science and technology, ये तीनों चीज़ें काम की है नोट डाउन करने वाली कि कौन कौन इसमें जो है पार्टीज इन्वॉल्व हैं इस चीज़ को बनाने के लिए।
ठीक है, समझ में आ रही बात। इसके बाद में असिस्टेंस किसके द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है, तो वही मैं बता रहा था आपको, department of science technology, Indian Institute of Astrophysics. इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि हम एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म को प्रमोट कर पाएंगे। मैंने कहा ना कि किसी को भी यदि मैं कहूँ कि यार मैं ऑप्शन देता हूँ आपको, मैं मार्स देख ये दिखाऊंगा, ये दिखवाऊंगा, ये दिखवाऊंगा, आप कहेंगे सर चलो सर बिल्कुल टेलीस्कोप ले आओ, तीन ले आओ, चार ले आओ, यहाँ भी रख लिया, यहाँ भी रख लिया, देख रहे हैं भाई साहब पीछे एक दो को और दिखा रहे हैं, तो बढ़िया से जो है प्रमोट हो जाएगा। समझ रहे हो, मतलब एक एक नई फील्ड हम लोग जो है ओपन करने का प्रयास कर रहे हैं और light pollution से भी संबंधित यहाँ पर हम लोग एक कॉन्टेक्ट दे सकते हैं। So this telescope will installed at home stay. अच्छा, इसमें कितनी अच्छी बात है कि आसपास के लोगों को सिखाया जा रहा है, एकदम ईजी ऑपरेटेड टेलीस्कोप्स होंगे, आसपास के लोगों को सिखा दिया जाएगा तो कोई भी मतलब आपको समझा सकता है वहाँ पे, आसपास के घरों में ये रहेंगी व्यवस्थाएं। तो इससे एक तरह से क्या हो रहा है, रोजगार का एक निर्माण हो रहा है सर, कोई भी इसको ऑपरेट कर रहा है, लोगों को स्किल मिल रही है, तो एक ये बहुत अच्छी मतलब व्यवस्था है यहाँ पर जो आप देख सकते हैं। तो मतलब ये आप ये भी नहीं कर सकते कि जो हाई बीम व्हीकल्स है उनको भी यहाँ पर थोड़ा सा बंद कर दिया गया। मतलब इन्होंने ten small and easy to handle telescope ऐसे बनाए हैं, ठीक है, मतलब जो कि एक तरह से नो डाउट उनको साइंटिस्ट वगैरह उनको क्या करेंगे, ट्रेन करेंगे। उसमें जैसे स्काई गेजिंग है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ कॉन्स्टलेशन है, तारामंडल वगैरह को देखना, पोल स्टार को लोकेट करना, ये सारी चीज़ें वो सिखा देंगे। आप जाओगे तो आपको फिर वो बता देंगे कि देखो ऐसा ऐसा है, ये है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा मतलब ये telescope will be installed at the home stays which are popular options for the tourist accommodation in Ladakh. Ladakh में जाओगे, जहाँ रह रहे हैं वहीं व्यवस्था है, और वहीं से टेलीस्कोप लगाओ और आनंद लो जीवन के। तो वो पूरा क्षेत्र एक जो है डार्क बनाया जा रहा है, तो ये डार्क कर दो तो चीज़ें ऊपर की दिखने लगेंगी। ये है sir main context. I think अब आपको समझ में आ गया होगा। और यार अब तो कमेंट कर ही सकते हो कि कैसा लगा टॉपिक। और ये रहा सर कोड S G Y T one zero, इस कोड से सीधा डिस्काउंट ले सकते हैं आप लोग ट्वेंटी परसेंट। आगे इस तरह के सेशन और आते रहेंगे। Thank you so much. Like कर दो, लाइक।